नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि embeta xr tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, embeta xr tablet को कैसे लेना चाहिए और embeta xr tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि embeta xr tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एम्बेटा एक्सआर एक ब्रांड नेम है। Embeta xr tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मेटोप्रोलोल होता है। Embeta xr tablet 25 mg, 50 mg व 100 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। Embeta xr tablet एक बीटा ब्लॉकर ड्रग क्लास की दवा है। बीटा ब्लॉकर दवाइयां दिल की धड़कन को धीमा करती है और शरीर में ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करके ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ावा देती है और ब्लड प्रेशर को कम करती है। Embeta xr tablet का उपयोग हाइपरटेंशन होने पर यानी ब्लड प्रेशर अधिक होने पर, माइग्रेन के सिरदर्द को रोकने के लिए और एंजाइना को रोकने के लिए भी embeta xr tablet का उपयोग किया जाता है। एंजाइना होने पर हृदय तक ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसकी वजह से छाती में दर्द होने लग जाता है। जिन व्यक्तियों को दिल का दौरा पड़ चुका है, उन व्यक्तियों में दोबारा दिल का दौरा पड़ने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्टर embeta xr tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा दिल की धड़कन अनियमित होने पर भी embeta xr tablet का उपयोग किया जाता है। Embeta xr tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किडनी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120/80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ऊपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में embeta xr tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में embeta xr tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में थकान व कमजोरी होना, सिर चकराना, वजन का बढ़ना, सांस फूलना, सिर दर्द होना, पेट में दर्द होना, दिल की धड़कन का धीमा होना, नींद न आना और डिप्रेशन होना आदि side effects Embeta XR tablet की वजह से हो सकते हैं। लंबे समय तक embeta xr tablet को लेने से पुरुषों में इरेक्टाइल डिस्फंक्शन भी हो सकता है। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन यानी पुरुषों का सेक्स के लिए तैयार न हो पाना। अब हम डिस्कस करेंगे कि embeta xr tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। embeta xr tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर embeta XR 25 mg से लेकर embeta XR 100 mg tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। embeta xr tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। embeta xr tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको embeta xr tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि embeta xr tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा कम होने पर, लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, दिल की धड़कन बहुत कम होने पर और गंभीर हार्ट फेलियर होने पर आदि कंडीशंस में embeta xr tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना embeta xr tablet को नहीं लेना चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको embeta xr tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए और घी व ज्यादा ऑयली भोजन को खाने से बचना चाहिए। embeta xr tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और embeta xr tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि embeta xr tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों की मानसिक सतर्कता प्रभावित हो सकती है। embeta xr tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना लेना बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर की सलाह के बिना embeta xr tablet को बंद करने से दिल से संबंधित समस्याएं गंभीर होने का या दिल का दौरा पड़ने का जोखिम अधिक हो जाता है।
वैसे प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए embeta xr tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को embeta xr tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। और embeta xr tablet मां के दूध में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन इसकी वजह से दूध पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई side effects नोटिस नहीं किए गए हैं। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को embeta xr tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका embeta xr tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।